दोस्तों नए-nए यूट्यूबर के दिमाग में एक सवाल होता है, जो बार-बार हमसे कमेंट सेक्षन में पूछा जाता है, अभी मैं अपने कमेंट में बहुत सारे जो कमेंट आता उनको पढ़ रहा था, तो एक कमेंट बहुत पूछा जा रहा था, कि सर मेरा चनल कब ग्र बनने के बाद आपका चनल ग्रो होने लगता है, अगर ये वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, देखे सबसे पहले बात करते हैं, कि आप चनल जब बना रहे है, उस टेम आपकी सिच्वेशन क्या है, उस पर डिपेंड करता है, सिच्वेशन से मत प्राक्टिस बहुत अच्छी है, यानि कि जब आप पहला वीडियो बनाओगे, वो एक क्लास वीडियो बनेगा, अच्छी क्वालिटी का बनेगा, एक तो इस पर डिपेंड करता है, एक आपने अभी बस स्टार्ट कर दिया, और आपने सोचा करते करते सीख भी लेंगे, दोनों ही तरीके बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, तो आप यूटूब चैनल, आप सोचते हैं कि आज ही स्टार्ट कर देता हूँ, तीरे-दीरे मैं वीडियो बनाओगा, प्रैक्टिस हो जाएगी, तो भी आपको टाइम लगेगा, और आप पहले ही सीख लोगे, तो उस पर कितना डाइम लगेगा, तो यहाँ पर चीजे दो तरह से काम करती है, एक होता है ऐसे वीडियो, जिन टॉपिक्स पर वीडियो अल्रेडी पहले से हैं, अगर आपको एजूकेशनल कॉंटेंट बना रहे हैं, और अगर उन पर पहले से बहुत सारे वीडियो वीडिय देखे हुए हैं, तो उसी टॉपिक पर एक नए चलका वीडियो वाइरल होना थोड़ा सा मुस्किल हो जाएगा, लेकिन आप एक यूनिक टॉपिक ले क्या है, बहुत यालग टॉपिक ले क्या है, तो आपका थोड़ा इजी हो जाएगा, आपका जल्दी गिरो होने लग या फिर ऐसा भी हो सकता है, कि आपका टॉपिक तो वही है, लेकिन आपका जो प्रजेंटेशन का अंदाज है, वो बहुत नया है, वो बिल्कुल यूनिक है, उसको लोगों ने ऐसे अंदाज में वीडियो नहीं देखी, बहले ही टॉपिक सेम हो, बहले ही ऐसे टॉपिक प तो ये इसलिए मैंने कहा कि पहले आपके तो सीख ले, ठीक है, ये चीज हो गई, एक ये भी ऐसा भी हो सकता है, कि हो सकता है कि आपका जो content है, वो आप बना रहे है, searching content, how to, how to बना रहे है, और वही बना रहे है, जिनको पहले से भी बना हुआ है, वो content, आपका अंदाज भ बूस्ट हो जाएगी, YouTube उसे algorithm boost कर देगा, लेकिन ये बता पाना बहुत मुस्किल है, कि भाई, कितना वीडियो आपको डालना पड़ेगा, हो सकते है, आपकी पहली वीडियो हो जाए, हो सकते है, आपकी 20 वीडियो हो, वाइरल हो सकता है, कि 25 वीडियो वाइरल हो, यहाँ पर यह बिल्कुल भी कोई नहीं बता सकता, क्योंकि जो algorithm है, और जो आपका channel है, उस दोनों की जब पर लमें एक तरीके से दोस्ती हो जाएगी, तब ही आपका channel बूस्ट होगा, अब आपको यहाँ पर ध्यान में क्या रखनी है, एक बात जो अखिकत में ध्यान में रखनी ही पड़े ही आपको, वह है आपकी consistency, आप consistency का कुछ लोग मतलबी गल्प निकालते हैं, वो सोचते हैं, कि मैं जादा से जादा वीडियो अपलोड करूंगा, जादा जादा वीडियो अपलोड करूंगा, तो मेरा चनल जल्दी गिरो हो जाएगा, लोग लिखते हैं, जादा वीडियो अपलोड करना कोई बड़ा मैटर नहीं है, आपने देखे होंगे कि बहुत सार ऐसे भी चैनल है जिनके 100 वीडियो है, लेकिन मिलियन्स में सब्सकाइब है, और कुछ ऐसे भीचले, जिनके हजारों वीडियो है, और मिलियन्स में सब्सकाइब है, तो यह मतलब नहीं कि आप भरबर के वीडियो अपलोड करें बलके मैं तो चोबिस घंटे में तीन वीडियो से ज़्यादा अपलोड मत ही करना क्योंकि उसके नौटिफेकिशन वगएरा जाते नहीं और यूट्यूब से ठंडे बसते में डाल देता है तो आप मैक्सिम अगर ऐसा क्वालिटी तो मेरा भी है फिर मेरा आगे क्यों नहीं आ रहा तो भाई उसने बहुत मेहनत करी हो बहुत टाइम से काम कर रहा उसके आपको मिलियन अब दिख रहे है यानि उसका आपको रिजल्ट दिख रहे है आपने अभी इस्टार्ट के निवाब एफट लगा रह वही consistency आपको maintain रखनी है भर भर के वीडियो डालने से कुछ भी फरक नहीं पड़ता तो इस तरीके से आपको काम करना है और दिमाग में यह चीज कभी लानी नहीं है कि भाई कितना वीडियो डालूंगा यार जो मेरा जो है चनल ग्रो हो जाएगा यानि अधिक वीडियो ड जै